नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपके साथ सोनी और स्वागत करती हूं आज के हमारे इस खास पेशकश में, जहां हम एक बार फिर से भारत सरकार द्वारा लागू किए गए Direct Selling रूल 2021 पर चर्चा करेंगे। इससे पहले हमने network marketing expert Surya Sinha ji से सरकार के इस नए रूल को समझने की कोशिश की थी, जिसके बाद सिर्फ कोलकाता ही नहीं बल्कि दूसरे राज्यों और शहरों से भी हमने कई सारे मैसेज मिल रहे हैं, लगातार मैसेज मिल रहे हैं मैं कहना चाहूंगी, जिनमें Direct Selling रूल 2021 को लेकर लोगों के कुछ सवाल थे। तो हमने सोचा कि क्यों ना आज एक बार फिर से network marketing expert Surya Sinha ji की उपस्थिति में हम लोगों से डायरेक्ट बात करें। जी हाँ, जहां लोग Direct Selling रूल 2021 को लेकर अपने सभी सवाल सूर्या सिन्हा जी से पूछ सकेंगे। तो सूर्या सिन्हा जी का एक बार फिर से हमारे इस खास कार्यक्रम में स्वागत करती हूं। एक बार फिर से सूर्या जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
आप सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार। मुझे इस बात की बेहद खुशी है दोस्तों कि आज एक बार फिर से मैं आप लोगों के साथ इस नए Direct Selling रूल 2021 पर चर्चा करने वाला हूं। मैं जानता हूं कि आप लोगों के मन में अभी भी इस नए नियम को लेकर कई तरह के शक और सवाल हैं और मैं आपके सभी सवालों के जवाब देने के लिए तैयार हूं।
दर्शकों के सवाल लेने से पहले मैं चाहती हूं कि सूर्या जी एक बार आप फिर से दर्शकों को बताएं कि Direct Selling रूल 2021 क्यों बनाया गया है।
सुनिए, भारत में Network Marketing के नाम पर व्यापार पिछले करीब 20-25 सालों से लगातार चलता आ रहा है। इन सालों में कई फ्रॉड कंपनियां भी आईं और लोगों के साथ लाखों करोड़ों का धोखा करके गायब भी हो गईं। दिन प्रतिदिन ये धोखाधड़ी की घटनाएं बढ़ती ही जा रही हैं। फ्रॉड कंपनियों द्वारा सीधे साधे भोले भाले लोग ठगे जा रहे हैं। आए दिन पुलिस स्टेशन में नई नई कंप्लेंट सुनने को मिल रही हैं। इसके साथ ही कई ऐसी धोखाधड़ी की खबरें टीवी चैनल्स व सोशल मीडिया में देखने को एवं अखबारों में पढ़ने को लगभग मिलती ही रहती हैं। इन कारणों से ही वर्ष 2016 में सरकार की तरफ से Direct Selling इंडस्ट्री को लेकर गाइडलाइंस जारी की गई थी। इसके बाद आखिरकार जुलाई 2021 को सरकार की तरफ से Direct Selling इंडस्ट्री को लेकर एक नया ड्राफ्ट तैयार किया गया था। हालांकि इस ड्राफ्ट के आने के बाद बहुत सारी Direct Selling कंपनीज और Network Marketing एक्सपर्ट्स की तरफ से सरकार को कई सुझाव दिए गए थे।
सरकार ने भी उन सुझावों को अच्छे से सुना था और इन सब के बाद ही हाल ही में सरकार की तरफ से डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 की घोषणा कर दी गई। यानी कि अब डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री को लेकर एकदम स्पेसिफिक रूल्स आ चुके हैं। अब हमें यह पता है कि डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में क्या लीगल है और क्या इलीगल। हाँ, भविष्य में इन नियमों में कई बदलाव होने की संभावना जरूर है। फिलहाल इस विषय पर चर्चाएं जारी हैं।
तो अब कई दर्शकों के जो सवाल हैं हम हमारे पास पहुंच चुके हैं और पहला सवाल पूछने से पहले मैं अपने दर्शकों को बता दूं कि एक बार फिर से अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमसे पूछ सकते हैं। चलिए पहला सवाल की शुरुआत करते हैं और कोलकाता के रहने वाले अंकुश शर्मा ने ये पहला सवाल किया है। अंकुश जी का सवाल यह है कि सूर्या जी, आपके विचार में भारत में Network Marketing बिजनेस को डेवलप करने के लिए और क्या-क्या किया जा सकता है?
देखिए, अगर हम Network Marketing बिजनेस पर बात करें तो हम ये पाते हैं कि भारत में अभी भी इस विषय पर लोगों में बहुत ही ज्यादा अज्ञानता फैली हुई है। कारण इसका सीधा सा है कि जो लोग इस व्यवसाय से जुड़े हुए नहीं हैं और ना ही उन लोगों को इस व्यवसाय की कोई समझ है, वही लोग इस व्यवसाय के महापंडित और एक्सपर्ट बनकर लोगों को Network Marketing बिजनेस सिखा रहे हैं। यहां मैं ये कहना चाहूंगा, वास्तव में जो लोग Network Marketing बिजनेस में बड़ी सफलताएं पा चुके हैं और जिन्हें लोग वास्तव में अपना आदर्श मानते हैं, उन्हें सामने आना होगा। और जितनी भी Network Marketing बिजनेस से जुड़ी कंपनियां हैं, उन्हें भी एकजुट होकर सामने आना होगा और मिलकर सरकार के सामने अपने सुझाव रखने होंगे। Network Marketing बिजनेस से जुड़े लोग हमेशा जीतना सिखाते हैं, किसी को हराना नहीं। इसीलिए मैं आईडीएसए से ये निवेदन करूंगा कि वो एकजुट होकर बैठें और इस बिजनेस को और बेहतर कैसे बनाया जाए इस विषय पर चर्चा करें। कारण अभी भी डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 में और अधिक सुधार की आवश्यकता है।
सूर्या जी, यहाँ पर आपको एक बार फिर से बता दूं कि अगला सवाल हमारा आ चुका है और हमारा अगला सवाल जो पूछा है कोलकाता के बिमल शर्मा जी ने, उनका नाम है बिमल शर्मा। उनका सवाल यह है कि क्या अब Network Marketing कंपनियों के बंद होने की आशंका है, ऐसी संभावना जता रही है क्या? ये बिमल शर्मा जी ने पूछा है।
देखिए, इस वक्त Direct Selling को लेकर मार्केट में कई लोग तरह-तरह की अफवाहें भी फैला रहे हैं, जो कि ठीक नहीं है। जो लोग Direct Selling बिजनेस से जुड़े हुए हैं उन्हें चाहिए कि वो मार्केट में सिर्फ पॉजिटिव बातें ही करें। दोस्तों, विश्वास मानिए, Direct Selling बिजनेस से भारत सरकार को करोड़ों का मुनाफा हो रहा है। लाखों लोग इसी बिजनेस से जुड़े हुए हैं। अगर एक दिन के लिए भी इस बिजनेस को पूर्ण रूप से बंद कर दिया जाए तो क्या आप जानते हैं कि हमारी भारत सरकार को और हमारे देश के लाखों लोगों को कितना नुकसान होगा? इस बात की कल्पना करना भी भयानक सपना जैसा देखने को है। इसलिए यह इंडस्ट्री बिल्कुल भी बंद नहीं हो सकती, बल्कि यही आने वाले समय का भविष्य है। इसीलिए मैं आप सभी से यही कहना चाहूंगा कि आप सभी पॉजिटिविटी के साथ अपने बिजनेस को करना जारी रखें।
काफी अच्छे तरीके से सूर्या सिन्हा जी आपने सवाल का जवाब दिया। मुझे लगता है कि बिमल जी को उनके सवाल का जवाब वो मिल चुका होगा। पर अगला सवाल जो है वो कोलकाता के रहने वाले राकेश अग्रवाल जी का है। सूर्या जी, राकेश जी ने ये पूछा है कि क्या Direct Selling कंपनी का स्वयं का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट होना जरूरी है, और अगर कंपनी का खुद का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं है तो क्या वो किस प्रकार से आगे बढ़े कि क्या वो जो दूसरी कंपनी के जो प्रोडक्ट्स है वो मार्केट में Network Marketing के माध्यम से क्या बेच सकती हैं? ये सवाल है, क्या थोड़ा क्लियर कर पाएंगे?
देखिए, अगर Direct Selling कंपनी का खुद का मैन्युफैक्चरिंग यूनिट नहीं है तो भी चलेगा, लेकिन कंपनी को यह सुनिश्चित करना होगा कि प्रोडक्ट के मार्केटेड बाय में उसी कंपनी का नाम लिखा होना बेहद जरूरी है। वहीं अगर मैं किसी दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट्स लेकर आता हूं जिसमें ना तो मैन्युफैक्चर्ड बाय में मेरी कंपनी का नाम है और ना ही मार्केटेड बाय में मेरी कंपनी का नाम है, ऐसी स्थिति में मैं उस प्रोडक्ट को मार्केट में नहीं बेच सकता। अगर हम Direct Selling रूल 2021 के ड्राफ्ट को गौर से देखेंगे तो इसके 11 नंबर पेज में ई सेक्शन में ये साफ-साफ लिखा हुआ है कि every direct selling entity shall own hold or be the licensee of a trademark, service mark or any other identification mark which identifies that entity with the goods or services to be sold or supplied, but shall not give commissions, bonuses or incentives on sale of goods or services of which it is not the owner, holder or licensee of trademark, service mark or other identification marks. यानी कि जो भी प्रोडक्ट आप बेच रहे हैं उसमें आपकी कंपनी का रजिस्ट्रेशन ब्रांड आइडेंटिफिकेशन का होना अनिवार्य है। उदाहरण के तौर पर अगर मैं किसी दूसरी कंपनी का प्रोडक्ट लेता हूं लेकिन उसमें मेरी खुद की कंपनी का ब्रांड आइडेंटिफिकेशन नहीं है तो फिर मैं उस प्रोडक्ट को नहीं बेच सकता। वहीं दूसरी तरफ मान लीजिए कि आपने किसी मैन्युफैक्चरर के पास से कोई प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करवाया है और उसमें मार्केटेड बाय में आपकी कंपनी का नाम लिखा हुआ है लेकिन मैन्युफैक्चर्ड बाय में दूसरी कंपनी का नाम रहता है, तो इस केस में भी ऐसे बहुत सारे नियम हैं जिन्हें फॉलो करने के बाद ही आप उन प्रोडक्ट्स को बेच सकेंगे। अब यहां सवाल यह उठता है कि वो नियम क्या हैं, तो सुनिए। सबसे पहली बात जो आपको ध्यान में रखनी है वो ये है कि आप जिनसे भी अपने प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करवा रहे हैं उनके पास मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस व अन्य लीगल डॉक्यूमेंट्स मौजूद होने चाहिए। यहां कहने का तात्पर्य ये है कि आपके मैन्युफैक्चरर के पास हर प्रोडक्ट्स के लिए लाइसेंस मौजूद होना चाहिए, तभी आप और आपकी कंपनी उस प्रोडक्ट को कानूनी तौर पर मार्केट में बेच सकती है। सीधी सी बात यह है कि अगर आप किसी दूसरी कंपनी के प्रोडक्ट्स मार्केटिंग यानी कि सेल के लिए लेते हैं जिसमें प्रोडक्ट कंटेनर पर प्रोडक्ट डिटेल वगैरह वो लेबल लगा रहता है, तो अब ये विशेषकर आपकी जिम्मेदारी है कि आप ये वेरीफाई करें कि आप जिस कंपनी से प्रोडक्ट्स ले रहे हैं उस कंपनी के पास हर प्रोडक्ट्स के डॉक्यूमेंट्स, ऑथराइजेशन एवं अन्य लीगल डॉक्यूमेंट्स मौजूद होने चाहिए।
यहां मैं आपको यह भी बता दूं कि इस डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 में सरकार की तरफ से यह स्पष्ट कर दिया गया है कि प्रत्येक डायरेक्ट सेलिंग कंपनी को लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट के सभी नियमों का पालन करते हुए ही अपने प्रोडक्ट्स को मार्केट में बेचना होगा।
लगातार सूर्या सिन्हा जी लोगों के सवाल का जवाब दे रहे हैं और इस बीच अगला सवाल भी जो है वो तैयार हो चुका है। सूर्या जी, आप तैयार हैं ना जवाब देने के लिए? क्योंकि हावड़ा से रीता जायसवाल जी का एक सवाल है, वो ये जानना चाहती है कि लीगल Network Marketing बिजनेस और पिरामिड स्कीम में क्या अंतर होता है।
देखिए, इस विषय पर हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं। चलिए एक बार फिर से चर्चा कर लेते हैं। लीगल Network Marketing बिजनेस और पिरामिड स्कीम के बीच के अंतर को समझने के लिए हमें सबसे पहले ये जानना होगा कि ये पिरामिड स्ट्रक्चर क्या होता है। पिरामिड स्ट्रक्चर के तहत सबसे टॉप में एक कंपनी होती है, फिर वो कंपनी अपने प्रोडक्ट्स को लोगों तक पहुंचाने के लिए नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर्स व स्टेट डिस्ट्रीब्यूटर्स की सहायता लेती है। फिर नेशनल डिस्ट्रीब्यूटर्स व स्टेट डिस्ट्रीब्यूटर्स उस कंपनी के प्रोडक्ट्स को रीजनल डिस्ट्रीब्यूटर्स तक आगे डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए पहुंचाते हैं। फिर वही प्रोडक्ट आगे डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए होलसेलर तक पहुंचते हैं। फिर वही प्रोडक्ट्स आगे डिस्ट्रीब्यूशन करने के लिए साधारण रिटेलर्स तक पहुंचते हैं और फिर रिटेलिंग शॉप के माध्यम से वही प्रोडक्ट्स ग्राहकों तक पहुंचते हैं। तो दोस्तों, ये कहलाता है लीगल पिरामिड स्ट्रक्चर। यहां इस सिस्टम में हर लेवल पर लोग अपना काम करते हैं और अपने काम का मेहनताना परसेंटेज या कमीशन के रूप में लेते हैं। इसीलिए ये एक लीगल पिरामिड स्ट्रक्चर है। ठीक इसी प्रकार से Network Marketing बिजनेस भी काम करता है, मगर यहां होता क्या है कि national distributors, state distributors, regional distributors, wholesalers और रिटेलर्स की जगह डायरेक्ट सेलर्स और नेटवर्कर्स ले लेते हैं। इसीलिए बीच के सभी चैनल का मार्जिन यानी कि प्रॉफिट नेटवर्कर्स व डायरेक्ट सेलर्स में बांट दिया जाता है।
लेकिन आजकल मार्केट में ऐसी बहुत सी कंपनियां हैं जो इलीगल पिरामिड स्कीम पर काम कर रही हैं, यानी कि इसमें टॉप पर मौजूद कंपनी ज्वाइनिंग फीस के नाम पर या फिर किसी पैकेज वगैरह के नाम पर लोगों से पैसे ले लेती है। फिर वो कंपनी उन लोगों को कहती है कि वो नए लोगों को उनके साथ जोड़ेंगे तो उन्हें कंपनी से कई तरह के और अन्य फायदे मिलेंगे और उसके इस कार्य के एवज में उनके पैसों को भी डबल ट्रिपल करके करने का लालच दिया जाता है। उस कंपनी की तरफ से कहा जाता है कि आपको जितने लोग जोड़ेंगे, जितना पैसा लाएंगे, आपको डबल ट्रिपल कर दिया जाएगा। वहां पर क्या होता है, वो सीधे साधे भोले भाले लोग कंपनी के इस लालच में आकर अपना पैसा लगा भी देते हैं, लेकिन कुछ महीनों के बाद उन्हें यह पता चलता है कि उनके हाथ कुछ भी नहीं लगा और उन्होंने उस कंपनी में जो पैसे लगाए थे वो सभी के सभी पैसे डूब गए। दरअसल इसे ही मनी सर्कुलेशन स्कीम या पॉन्जी स्कीम कहा जाता है दोस्तों, जहां कंपनी बहुत बड़े-बड़े वादे करके लोगों से पैसे तो ले लेती है, लेकिन बदले में उन्हें वैल्यू ऑफ मनी नहीं देती है। यानी कि लोगों के पैसों के वैल्यू का कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस उन्हें नहीं दिया जाता है। ये सारा का सारा पैसा सिर्फ और सिर्फ कंपनी की जेब में चला जाता है और थोड़ा बहुत पैसा उन लोगों को मिलता है जिन्होंने अपने साथ कुछ लोगों को जोड़ा होता है। और वहीं बॉटम में बैठा मौजूद व्यक्ति उनके पैसों के एवज में कुछ भी नहीं पाता है, वो अपने आप को ठगा हुआ सा पाता है। तो दोस्तों, ये हुआ इलीगल पिरामिड स्कीम, जिस पर सरकार लगाम लगाने की कोशिश में लगी हुई है।
सूर्या जी, इस बीच हमारे पास अभी-अभी मनोज प्रसाद जी का सवाल आया है और उनका पूछना है कि बाइनरी भी क्या इलीगल पिरामिड स्कीम के तहत आता है?
बाइनरी प्लान जो है वो पिरामिड स्कीम के अंतर्गत आता है या नहीं, ये जानने से पहले हमें ये समझना होगा कि आखिर पिरामिड स्कीम क्या होता है और सरकार यहां किस पिरामिड स्कीम की बात कर रही है। मैं ये बात बहुत ही अच्छे से जानता हूं कि अभी भी बहुत से लोग पिरामिड स्कीम को लेकर कंफ्यूज हैं। अगर हम डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 के ड्राफ्ट को देखेंगे तो इसके पेज नंबर 10 के I section में पिरामिड स्कीम की परिभाषा का जिक्र किया हुआ है। यहां पिरामिड स्कीम को इस प्रकार से परिभाषित किया गया है कि Pyramid scheme means a multi layered network of subscribers. तो यहां जो कीवर्ड है वो है सब्सक्राइबर्स। सरकार की तरफ से इस ड्राफ्ट में डायरेक्ट सेलर्स को इन सब्सक्राइबर्स से अलग रखा गया है। यहां सब्सक्राइबर्स का मतलब ही उन्हीं लोगों से है जो मनी सर्कुलेशन स्कीम पर काम करते हैं। तो यहां डायरेक्ट सेलर्स को डरने की जरूरत नहीं है। अब जहां तक बात बाइनरी प्लान की है तो फिलहाल मार्केट में बहुत सारी बाइनरी प्लान बेस्ड कंपनीज काम कर रही हैं, लेकिन हो सकता है कि इनमें से कुछ कंपनियां इलीगल पिरामिड स्कीम के तहत काम कर रही हों। अब आपको ये देखना है कि अगर आपकी कंपनी बाइनरी प्लान बेस्ड है तो आपकी कंपनी सरकार के नियम को कितना फॉलो कर रही है। दोस्तों, इन बातों का पता आपको खुद लगाना होगा और इसके लिए भी सरकार की तरफ से आपको 90 दिनों का समय दिया गया है। तो इसलिए अभी ये कहना बहुत ही ज्यादा जल्दबाजी होगी कि कौन सी कंपनी पूरी तरह से इलीगल है। फिलहाल जो कंपनियां इलीगल पिरामिड स्कीम के तहत काम कर रही हैं, अगर आने वाले 90 दिनों के अंदर उन्होंने सरकार के अनुसार अपनी नीतियों में बदलाव कर लिया तो ऐसी कंपनियां भी सरवाइव करने की स्थिति में आ जाएंगी। हालांकि 90 दिन बीत जाने के बाद भी अगर वो कंपनियां अपने आप को नियम के दायरे में नहीं लाती हैं तो फिर ऐसी कंपनियां नहीं चलेंगी।
सूर्या जी, आपको बता दूं कि इस बीच सिर्फ कोलकाता ही नहीं बल्कि दूसरे शहरों से भी हमारे पास लोगों के सवाल लगातार सामने आ रहे हैं। जैसे कि अगला सवाल पूछा गया है भुवनेश्वर के रहने वाले, जी हाँ, भुवनेश्वर के रहने वाले रोहित प्रकाश का अगला सवाल है और रोहित जी का सवाल यह है कि क्या Multi Level Marketing में क्रिप्टो करेंसी इलीगल माना गया है? एक बार फिर से सूर्या जी मैं बता दूं कि Multi Level Marketing में क्रिप्टो करेंसी इलीगल है, ये सवाल किया है रोहित जी ने।
देखिए, Direct Selling रूल 2021 में कहीं भी सरकार की तरफ से करेंसी का जिक्र नहीं किया गया है। तो अगर आप इंडियन करेंसी में अपने व्यापार को डीलिंग करते हैं तो उसके लिए सरकार की तरफ से इंडियन करेंसी को लेकर जो रूल बनाया गया है आपको उन नियमों का अनुसरण करना होगा। वहीं अगर आप किसी फॉरेन करेंसी में अपने व्यापार की डीलिंग करते हैं तो आपको फॉरेन करेंसी को लेकर सरकार द्वारा बनाए गए नियमों को मानना पड़ेगा। और जहां तक सवाल क्रिप्टो का है तो मैं आपको बता दूं कि भारत सरकार क्रिप्टो बिल पर काम कर रही है।
इस विषय पर एक ड्राफ्ट तो आ ही चुका है, लेकिन इससे संबंधित कोई कानून अभी तक लागू नहीं किया गया है। तो अभी हमें उस कानून के लागू होने का इंतजार करना होगा। उसके बाद ही ये कहना उचित होगा कि क्रिप्टो करेंसी के बेसिस पर कानूनी तौर पर कोई भी बिजनेस किया जा सकता है या नहीं।
इस बीच सूर्या जी, हावड़ा से हमारे, हल्दिया से, माफ कीजिएगा, हल्दिया से हमारे पास एक और सवाल आ चुका है। अगला सवाल हल्दिया के रहने वाले अमित वर्मा ने पूछा है और अमित जी का ये सवाल है कि क्या डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के लिए ब्रांड रजिस्ट्रेशन या ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन करवाना जरूरी है?
सुनिए, ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन कराना तो प्रत्येक कंपनी के लिए बेहद जरूरी है। हालांकि कुछ चीजें हैं जो प्रोडक्ट टू प्रोडक्ट वेरी करती हैं और अब इन बातों का ध्यान हर कंपनी को रखना होगा। कंपनी को ये देखना होगा कि उनके प्रोडक्ट का कंजम्पशन कैसा है, उसे बनाया कैसे गया है और वो प्रोडक्ट कौन से एक्ट के अंतर्गत आते हैं। यहां मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जो ड्रग्स और कॉस्मेटिक्स एक्ट के तहत आते हैं, वहीं कुछ प्रोडक्ट्स ऐसे होते हैं जो फसाई यानी कि फूड सेफ्टी एक्ट के तहत आते हैं। तो सरकार की तरफ से हर प्रोडक्ट के लिए जो नियम बनाए गए हैं उन्हीं नियमों के अनुसार ही सभी कंपनियों को चलना होगा और प्रोडक्ट्स के जो लेबल्स होते हैं उसके लिए भी कंपनियों को लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट के तहत काम करना होगा। तो इसका मतलब यह है कि अगर किसी कंपनी ने सिर्फ ट्रेडमार्क रजिस्टर करा लिया है और वो अपने प्रोडक्ट्स बाजारों में बेच रही है तो इससे ये साबित नहीं होता कि वो कंपनी पूर्ण रूप से लीगल वे में काम कर रही है। लेकिन जैसा कि अभी-अभी मैंने आपको बताया कि ट्रेडमार्क रजिस्ट्रेशन के अलावा और भी कई सारी चीजें हैं जिन्हें एज अ डायरेक्ट सेलिंग आपको फॉलो करना होगा। लेकिन अगर आप इन सारे नियमों का अनुसरण नहीं करते हैं तो इसका मतलब यही है कि आप डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 का उल्लंघन तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ आप लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट का भी उल्लंघन कर रहे हैं। तो इन सब मामलों में भी आपको सावधान रहने की जरूरत है। ये आपकी ही जिम्मेदारी है कि आप बाजारों में जो भी प्रोडक्ट बेच रहे हैं वो पूर्ण रूप से लीगल हों।
इस बीच सूर्या जी, अगला सवाल कोलकाता से आ रहा है और कोलकाता की रहने वाली रितिका मिश्रा हैं। रितिका जी ये जानना चाहती हैं कि क्या Direct Selling रूल 2021 आने के बाद से क्या हम अपना नेटवर्क डेवलप नहीं कर सकते?
इसका जवाब मैं पहले भी दे चुका हूं और एक बार फिर मैं आपसे यही कहना चाहता हूं कि बेशक आप अपना नेटवर्क विकसित कर सकते हैं, लेकिन एक बात का ध्यान रखें कि जब तक आपकी कंपनी सरकार के नियम के तहत काम कर रही है, यानी कि Direct Selling रूल 2021 के अनुसार काम कर रही है, तो बिल्कुल आप अपना नेटवर्क विकसित कर सकते हैं। लेकिन अगर आप लोगों से पैसे लेकर उनके पैसे डबल करने, ट्रिपल करने की स्कीम पर काम कर रहे हैं, तो अब आपको सतर्क होने की जरूरत है। मैं आपको यहां एक बात विशेष रूप से बता दूं दोस्तों कि Direct Selling रूल 2021 में एक पॉइंट लिखा हुआ है जहां कहा गया है कि जिन बातों का जिक्र Direct Selling रूल 2021 में नहीं है, उनका रेफरेंस आप Consumer Protection एक्ट से ले सकते हैं और Consumer Protection एक्ट के अंदर Direct Selling की जो परिभाषा है उसमें भी नेटवर्क शब्द का इस्तेमाल किया गया है। तो आप बिल्कुल अपना नेटवर्क लीगल वे में विकसित कर सकते हैं और अपने काम को आगे बढ़ा सकते हैं।
सूर्या जी, इस बीच अगला सवाल आ चुका है, दिल्ली के, दिल्ली से आ चुका है अगला सवाल और दिल्ली के रहने वाले दिवाकर चौधरी ने अगला सवाल पूछा है। दिवाकर जी का सवाल यह है कि Direct Selling रूल 2021 आने के बाद क्या अब पैकेज बेस्ड कंपनी में काम करना सही होगा?
देखिए, मैं ऐसी किसी भी पैकेज बेस्ड कंपनी के विषय में कुछ नहीं कह सकता हूं, क्योंकि अभी भारत सरकार ने सभी Direct Selling कंपनियों को Direct Selling रूल 2021 लागू करने के लिए 90 दिनों का समय दिया है। इन 90 दिनों के बीत जाने के बाद ही इस बात का पता चलेगा कि कौन सी कंपनियां सरकार के नियम के अनुसार काम कर रही हैं और कौन सी कंपनियां सरकार के नियम के खिलाफ काम कर रही हैं। इन 90 दिनों के बाद इस सवाल का जवाब आपको खुद ही मिल जाएगा कि आप किस कंपनी के साथ जुड़ सकते हैं और किसके साथ नहीं जुड़ सकते।
सूर्या जी, इस बीच हमारे पास अगला सवाल भी वो आ चुका है। अगला सवाल पूछा है कोलकाता के मनोजीत चैटर्जी ने। मनोजीत जी का सवाल यह है कि अगर किसी कंपनी का बिजनेस प्लान लीगल है तो क्या इसका मतलब यह है कि वो कंपनी भी पूर्ण रूप से लीगल है, और क्या ऐसी कंपनियों के साथ जुड़कर काम किया जा सकता है?
देखिए, मैं यहां आपको एक बात विशेष तौर पर बता दूं कि बहुत सारी डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज ये सोच रही हैं कि अगर उनका बिजनेस प्लान लीगल है तो वो कंपनी भी पूर्ण रूप से लीगल है, लेकिन ऐसा है नहीं। एक कंपनी के बिजनेस प्लान का लीगल होना अलग बात है और एक कंपनी का लीगल होना बिल्कुल अलग बात है। उदाहरण के तौर पर मान लीजिए कि मेरी कंपनी का सिंपल लेवल प्लान है, यानी कि ढाई हजार रुपए का मेरा प्रोडक्ट है और उसमें सात सौ रुपए का कमीशन मैं अपनी कंपनी से जुड़े हुए नेटवर्कर्स में डिस्ट्रीब्यूट कर रहा हूं। तो ये हुआ सिंपल लेवल प्लान। लेकिन अगर मैं इसी प्लान को मार्केट में कुछ इस तरह से लेकर जाता हूं और लोगों से कहता हूं कि आप मेरा ढाई हजार रुपए का प्रोडक्ट ले लीजिए और फिर आप वो प्रोडक्ट चार और लोगों को ढाई ढाई हजार रुपए में बेचिए, तो इसके एवज में आपको ढाई हजार रुपया दिया जाएगा। ऐसा करने से आपका अपना ढाई हजार रुपए कवर हो जाएगा। तो ये प्लान पूरी तरह से इलीगल पिरामिड स्कीम के तहत आता है। दोस्तों, किसी कंपनी का लीगल होना और उसके प्लान का लीगल होना दोनों ही अलग-अलग चीजें हैं। इस बात को लेकर आप बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होइए। फिलहाल तो सरकार ने इन नए नियमों को लागू करने के लिए सभी डायरेक्ट सेलिंग कंपनियों को नब्बे दिनों का समय दिया है। तो अब कंपनियां अपने प्लान को एक बार फिर से रिवाइज करेंगी और फिर नब्बे दिनों के बाद सभी कंपनियां सरकार के सामने ये प्रूफ भी करेंगी कि अब वे डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 के तहत ही काम कर रही हैं। तभी आप लोग भी ये अच्छे से समझ पाएंगे कि कौन सी कंपनी लीगल है और कौन सी कंपनी का मार्केटिंग प्लान लीगल नहीं है।
लगातार सूर्या जी लोगों की दुविधा का जो है सवाल की दुविधा जो है उनको हल करने में लगे हुए हैं। इस बीच अगला सवाल भी हमारे पास आ चुका है बर्दवान से। बर्दवान के रहने वाले अमन शर्मा का अगला सवाल है। अमन जी का सवाल यह है कि कोई भी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी कैसे अपने बिजनेस प्लान को लीगल बना सकती है, ये बताइए अब।
देखिए, इसका जवाब बेहद साधारण सा है। अब सभी कंपनियों को डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 को ध्यान से पढ़ना होगा और उसके अनुसार ही अपने प्लान में बदलाव करना होगा।
इस तरह से अब हर एक डायरेक्ट सेलिंग कंपनी अपने बिजनेस प्लान को लीगल बना सकती है।
Surya ji, FSSAI registration और ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत मिलने वाले लाइसेंस को लेकर भी लोग शायद थोड़े से कंफ्यूज हैं, क्योंकि हमारा अगला सवाल इसी से जुड़ा हुआ है। तो इसीलिए कोलकाता के रहने वाले संदीप जी ने ये पूछा है कि एफएसएसआई के रजिस्ट्रेशन और ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत मिलने वाले लाइसेंस के बारे में थोड़ा डिटेल्स में समझाइए, हमारे दर्शकों के मन में सवाल इससे जुड़े उभर रहे हैं।
यहां हमें कुछ बातों पर विशेष रूप से ध्यान देना होगा। अगर आपका प्रोडक्ट फूड प्रोडक्ट है जिसमें डाइटरी सप्लीमेंट्स भी शामिल हैं, तो ऐसे प्रोडक्ट्स को बनाने के लिए, स्टोर करने के लिए या फिर रिटेल करने के लिए आपको food safety and standards authority of India से अप्रूव्ड कराना अनिवार्य है। यानी कि बिना अप्रूवल के आप कोई भी खाने की चीज, यहां तक कि पानी की एक बोतल भी नहीं बेच सकते हैं। वहीं अगर ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट की बात की जाए तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि अगर आप कोई दवाई मैन्युफैक्चर कर रहे हैं या फिर कोई आयुर्वेदिक प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर कर रहे हैं, तो ऐसे प्रोडक्ट को बनाने के लिए आपको ड्रग एंड कॉस्मेटिक एक्ट के तहत लाइसेंस लेना जरूरी है। दूसरी बात, अगर आप कोई दवाई या कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो भी आपको लाइसेंस लेने की जरूरत है। वहीं जहां तक बात food safety and standards authority of India से अप्रूवल की है, तो जैसा मैंने अभी-अभी आपको बताया है कि आप जो भी फूड प्रोडक्ट बना रहे हैं, स्टोर कर रहे हैं या रिटेल कर रहे हैं, तो इसके लिए आपके प्रोडक्ट का एफएसएसएआई से अप्रूव्ड होना जरूरी है। सभी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी को एक और बात विशेष तौर पर ध्यान में रखनी है कि वो बिना किसी पुख्ता रिसर्च या प्रूफ के अपने सप्लीमेंट्स को दवाई के तौर पर ना बेचें। मेरे कहने का तात्पर्य ये है कि अगर कोई कंपनी ये दावा करती है कि उसके किसी सप्लीमेंट प्रोडक्ट से डायबिटीज जैसी बीमारी से राहत मिलती है, तो उस कंपनी के पास उस दावे से संबंधित पुख्ता रिसर्च मौजूद होनी चाहिए। अगर ऐसा नहीं है तो फिर वो डायरेक्ट सेलिंग कंपनी व उसके डायरेक्ट सेलर मुसीबत में फंस सकते हैं।
क्योंकि अगर कोई कंपनी ये प्रूफ करती है कि उसके प्रोडक्ट से सच में किसी बीमारी से राहत मिलती है, तभी जाकर उस प्रोडक्ट को मेडिसिन का लाइसेंस मिलता है। तो एक डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के तौर पर आपको इन बातों का विशेष रूप से ध्यान रखना है। आप अपने प्रोडक्ट को लेकर जो भी क्लेम कर रहे हैं उससे संबंधित सभी रिसर्च व प्रूफ आपके पास होने चाहिए।
इस बीच अगला सवाल मालदा के रहने वाले मुकेश सबरेवाल का है। मुकेश जी का सवाल यह है कि ट्रेडिशनल मार्केट में जो प्रोडक्ट्स सेल होते हैं, क्या उन प्रोडक्ट्स को अब Network Marketing में सेल किया जा सकता है? इसका क्या जवाब देंगे आप?
जैसा कि मैंने आपको बताया कि डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 में इस बात का जिक्र नहीं किया गया है कि एक डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के तौर पर आप कौन से प्रोडक्ट बेच सकते हैं और कौन से नहीं। जहां तक बात ट्रेडिशनल प्रोडक्ट्स और Network Marketing प्रोडक्ट्स की है, तो इन दोनों ही प्रोडक्ट्स में वैसे कुछ खास अंतर नहीं होता है। लेकिन एक बात का आपको विशेष ध्यान रखना है कि आपकी कंपनी आपको जो भी प्रोडक्ट बेचने के लिए कह रही है, उस प्रोडक्ट का trademark certification, service mark certificate या फिर ब्रांड आइडेंटिफिकेशन मार्क आपकी कंपनी के पास मौजूद होना चाहिए। यहां मेरे कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए आप किसी कंपनी का प्रोडक्ट बेच रहे हैं और अगर उस प्रोडक्ट को लेकर कोई शिकायत आती है तो उस शिकायत का जवाब देने के लिए सभी लीगल डॉक्यूमेंट्स आपकी कंपनी के पास मौजूद होने चाहिए। ऐसा ना हो कि आपने किसी कंपनी का प्रोडक्ट बेचा और उस प्रोडक्ट का ना तो कोई ट्रेडमार्क है और ना ही कोई ब्रांड आइडेंटिफिकेशन मार्क है। तो ऐसे में अगर कुछ गड़बड़ी होती है तो आप फंस सकते हैं। इसीलिए सावधान रहें और ऐसे प्रोडक्ट को मार्केट में बेचने से बचें। अगर आप किसी भी कंपनी का प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो ये देख लें कि उस प्रोडक्ट के लेबल लीगल मेट्रोलॉजी एक्ट के तहत तैयार किए गए हैं या नहीं। उसके बाद ही आप उन प्रोडक्ट्स को बाजारों में बेचें।
मुझे उम्मीद है सूर्या जी आपका जवाब इन्हें मिल चुका होगा। और इस बीच अगला सवाल भी सामने आ चुका है। कोलकाता के रहने वाले बिथिन मजुमदार ने ये सवाल पूछा है और इनका सवाल है कि डायरेक्ट सेलिंग कंपनी शुरू करने के लिए किन किन डॉक्यूमेंट्स की आवश्यकता होती है?
देखिए, अगर आप कोई डायरेक्ट सेलिंग कंपनी शुरू करना चाहते हैं तो आपके पास कंपनी से संबंधित और आपके प्रोडक्ट से संबंधित सभी डॉक्यूमेंट्स मौजूद होने चाहिए, जैसे कि certificate of incorporation, memorandum of association and article of association, permanent account number and tax deduction and collection account number, goods and services tax registration, goods and service tax returns, income tax returns, balance sheet, audit report and such other relevant reports, register of direct seller, certificate of importer, exporter code, certification of registration of trademark. अगर आप कोई फूड प्रोडक्ट्स या सप्लीमेंट प्रोडक्ट्स मैन्युफैक्चर करने वाले हैं तो आपके पास Food Safety and Standards Authority of India Act 2006 के तहत लाइसेंस होना चाहिए। इसके साथ ही अगर आप कोई ड्रग या कॉस्मेटिक प्रोडक्ट बनाने या बेचने वाले हैं तो उसके लिए भी आपके पास ड्रग्स एंड कॉस्मेटिक्स एक्ट 1940 के तहत लाइसेंस का होना बेहद जरूरी है।
सूर्या जी, इस बीच अगला सवाल भी हमारे पास आ चुका है। रांची की रहने वाली निकिता वर्मा का ये सवाल है और उनका सवाल है कि डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 में ये कहा गया है कि सभी डायरेक्ट सेलिंग कंपनी को national customer helpline of the central government का हिस्सा बनना पड़ेगा। इसका क्या मतलब है?
देखिए, अगर आप नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन का वेबसाइट देखेंगे तो आप पाएंगे कि वहां पर एक कन्वर्जेंस प्रोग्राम के बारे में बताया गया है। दरअसल अगर आप नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन का हिस्सा बन जाते हैं और अगर कोई आपकी कंपनी के खिलाफ कोई शिकायत दर्ज करता है तो फिर नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन से वो शिकायत आपको फॉरवर्ड कर दी जाएगी और फिर आपको एक निर्धारित समय दिया जाएगा। अगर उस निर्धारित समय पर आपकी कंपनी उस शिकायत का समाधान निकाल लेती है तो फिर वो शिकायत आगे कहीं फॉरवर्ड नहीं की जाएगी। लेकिन अगर आपकी कंपनी उस शिकायत का समाधान निर्धारित समय पर नहीं निकाल पाती है तो फिर नेशनल कंज्यूमर हेल्पलाइन के नियम के अनुसार उस शिकायत को लेकर कार्रवाई की जाएगी।
मुझे उम्मीद है निकिता जी आपको आपका सवाल अच्छे तरीके से सूर्या जी ने दे दिया होगा। और सूर्या जी को ये कहना चाहूंगी सूर्या जी कि हमारा अगला सवाल भी इस बीच तैयार हो चुका है। दक्षिण 24 परगना के रहने वाले संतोष मुखर्जी का ये अगला सवाल है और संतोष जी का सवाल यह है कि अभी जो डायरेक्ट सेलर कमीशन के बेसिस पे काम कर रहे हैं तो क्या ये लीगल माना जाएगा? ये लीगल है क्या?
जी, ये बिल्कुल लीगल है। अगर हम इस ड्राफ्ट के पेज नंबर 10 को देखेंगे तो वहां हमें प्रोस्पेक्ट की परिभाषा मिलेगी, जहां कहा गया है कि prospect means a person to whom an offer or a proposal is made by a direct seller to join a direct selling entity. अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप पाएंगे कि यहां पर सरकार ने प्रोस्पेक्ट शब्द का इस्तेमाल किया है, ना कि सब्सक्राइबर शब्द का। तो इसका मतलब यह है कि अगर आप अपने किसी प्रोस्पेक्ट को डायरेक्ट सेलिंग कंपनी ज्वाइन करने का ऑफर देते हैं, यानी कि उसे एज अ डायरेक्ट सेलर काम करने का ऑफर देते हैं या अपनी कंपनी के प्रोडक्ट्स या सर्विसेज सेल करते हैं और उसके बेसिस पर आपको कमीशन मिलता है, तो वो लीगल है। लेकिन अगर आप सामने वाले व्यक्ति को किसी मनी स्कीम में एनरोल करते हैं तो वो इलीगल पिरामिड स्कीम के तहत आएगा, जो सरकार के नियम के अनुसार बिल्कुल गलत है। लेकिन अगर कंपनी के प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को बेचकर आप उसका कमीशन ले रहे हैं तो ये पूरी तरह से लीगल है।
अगला सवाल पूछा है कोलकाता के दीपक चक्रवर्ती ने। उनका सवाल है कि सर्विस बेस्ड कंपनी में सर्विस का मतलब किन किन कार्यों से जुड़ा हुआ है?
देखिए, यहां सर्विस को किसी परिभाषा में बांधना थोड़ा मुश्किल है, क्योंकि प्रत्येक कंपनी ग्राहकों तक सर्विसेज ही पहुंचा रही है, फिर चाहे वो प्रोडक्ट के माध्यम से हो या फिर किसी और माध्यम से। अब अगर कोई कंपनी लोगों को कंसल्टेंसी प्रोवाइड कर रही है या फिर एजुकेशन प्रोवाइड कर रही है तो ये सब भी सर्विसेज ही हैं। हालांकि Consumer Protection एक्ट 2019 में सर्विस को लेकर एक परिभाषा दी गई है। अगर आप उसे पढ़ेंगे तो आपको और अच्छे से समझ आ जाएगा कि यहां सर्विस का क्या अर्थ है।
सूर्या जी, अगला सवाल कोलकाता से है राजेंद्र सोनी जी का। राजेंद्र जी ये जानना चाहते हैं कि क्या डायरेक्ट सेलर को एफएसएसएआई लाइसेंस लेना जरूरी होगा?
जी नहीं, प्रत्येक नेटवर्कर या डायरेक्ट सेलर को एफएसएसएआई लाइसेंस लेना जरूरी नहीं है। देखिए, अगर आप एक डायरेक्ट सेलर हैं और अगर आप कंपनी की फ्रेंचाइजी, पिकअप पॉइंट या शॉपिंग सेंटर से किसी व्यक्ति को उस कंपनी का फूड प्रोडक्ट बेच रहे हैं तो भी आपको एफएसएसएआई लाइसेंस लेना अनिवार्य नहीं है। यहां डायरेक्ट सेलिंग कंपनी और प्रोडक्ट निर्माता के पास एफएसएसएआई लाइसेंस का होना अनिवार्य है।
अगला सवाल पूछा है बर्दवान के रहने वाले देवाशीष देवनाथ ने। देवाशीष जी का सवाल यह है कि डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज कौन-कौन से प्रोडक्ट्स बेच सकती है?
मैं आप सभी को बार-बार एक बात बता रहा हूं कि डायरेक्ट सेलिंग रूल 2021 में सरकार की तरफ से ऐसा कुछ कहा नहीं गया है कि आप कौन-कौन से प्रोडक्ट्स बेच सकते हैं और कौन-कौन से प्रोडक्ट्स आप नहीं बेच सकते। लेकिन डायरेक्ट सेलिंग कंपनीज को इस बात का ध्यान रखना होगा कि वो जो भी प्रोडक्ट्स बेच रही है उसका trademark certificate, brand identification certificate व सरकार के नियम के अनुसार सभी सर्टिफिकेट व लाइसेंस का होना अनिवार्य है।
इस बीच हम आगे बढ़ते हैं हमारे आज के कार्यक्रम के अंतिम सवाल की तरफ। जी हाँ सूर्या जी, आप लोगों के सवाल का जवाब दे रहे हैं और ये अंतिम सवाल की तरफ हम बढ़ रहे हैं। सूर्या जी, अंतिम सवाल भी देवाशीष देवनाथ जी ने ही पूछा है और उनका कहना है कि अगर मैन्युफैक्चरर के पास एफएसएसएआई लाइसेंस है तो भी क्या उन प्रोडक्ट्स को बेचने वाली डायरेक्ट सेलिंग कंपनी को इसका जो लाइसेंस है यानी एफएसएसएआई लाइसेंस लेना क्या जरूरी होगा?
जी हाँ, अगर किसी मैन्युफैक्चरर से आप कोई फूड प्रोडक्ट लेते हैं और आप उन फूड प्रोडक्ट्स को होलसेल या रिटेल करते हैं तो आपको भी एफएसएसएआई लाइसेंस लेना होगा। यानी कि मैन्युफैक्चरर के पास लाइसेंस होने के बाद भी एक डायरेक्ट सेलिंग कंपनी के तौर पर आपको भी लाइसेंस लेना होगा। आपकी कंपनी का जो टर्नओवर है या जो प्रॉफिट है और उसके अनुसार आप जिस कैटेगरी में आते हैं उस कैटेगरी के हिसाब से आपके पास एफएसएसएआई लाइसेंस या रजिस्ट्रेशन का होना अनिवार्य है।
सूर्या जी, अब आप हमारे दर्शकों को Network Marketing बिजनेस पर कुछ संदेश देना चाहेंगे, क्योंकि इतने सारे सवाल जो हमारे दर्शक के मन में उभर रहे हैं, जाहिर सी बात है कि कुछ छोटा सा संदेश वो चाहते हैं आपसे।
जी जरूर। मैं यहां उपस्थित सभी दर्शकों से यह कहना चाहूंगा कि विश्वास मानिए, Network Marketing बिजनेस दुनिया का सबसे खूबसूरत और सबसे बेहतरीन बिजनेस है। आने वाले समय में यही बिजनेस राज करने वाला है। मैं ये कहना चाहूंगा कि ये समय आया है, असली समय, जहां पर लोग अब Network Marketing बिजनेस करके अपने जीवन को सुधार सकते हैं। असली Network Marketing बिजनेस तो अब शुरू होने जा रहा है भारत में। मैं कहना चाहूंगा जो लोग भी इस बिजनेस से जुड़े हुए हैं उन्हें मुबारक हो कि आप दुनिया के सबसे बेहतरीन बिजनेस से जुड़े हुए हैं। और जो लोग नहीं जुड़े हुए हैं, प्लानिंग कर रहे हैं इस बिजनेस से जुड़ने की, उनसे मैं कहना चाहूंगा कि वो ज्यादा समय ना लगाएं, इस खूबसूरत बिजनेस से जुड़ें, क्योंकि यही बिजनेस आगे जाके एक बहुत बड़ा रूप लेने वाला है। यही एक ऐसा बिजनेस है जहां पर आप ना सिर्फ अपने सपनों को साकार कर सकते हैं, बल्कि अपने साथ जुड़े लोगों के सपनों को भी साकार कर सकते हैं। यहाँ आप अपना भला करते हैं, अपने परिवार का भला करते हैं, अपने दोस्तों का भला करते हैं, अपने समाज का भला करते हैं, साथ ही साथ अपने देश का भी भला करते हैं। यही एक ऐसा बिजनेस है जहां लोगों को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित किया जाता है। मैं युवाओं से भी कहना चाहूंगा जो अभी पढ़ाई करके अभी जस्ट निकले हैं, मैं कहता हूं बेशक आप इस बिजनेस को करें ना करें ये बात की बात है, मगर इस बिजनेस को ज्वाइन जरूर करें। दो साल तक, कम से कम दो साल तक इस बिजनेस में रहें और इस बिजनेस को सीखें, इसके एथिक्स को सीखें। इस बिजनेस में आकर आप जीवन में कामयाब होने की बहुत सी चीजें सीखेंगे, आपके अंदर परिवर्तन आएगा और आप स्वयं कहेंगे वाकई में मेरा जीवन सफल हो गया है। मैं यही आशा करता हूं कि आने वाले समय में ये Network Marketing बिजनेस बुलंदियों को छुएगा और जो लोग इस बिजनेस में जुड़े हुए हैं, जो लोग इस बिजनेस को सच्चाई के साथ, ईमानदारी के साथ, विश्वास के साथ एथिकली कर रहे हैं, वे लोग इस बिजनेस में बहुत आगे जाएंगे।
तो सूर्या जी को मैं ये बताना चाहूंगी और अपने दर्शकों को ये बताना चाहूंगी कि अब हमारे इस कार्यक्रम का जो समय है वो समाप्त होने के कगार पर आ चुका है, लेकिन हमारे दर्शक जो हैं लगातार इससे जुड़ी कई तरह के सवाल कर रहे हैं। सूर्या जी, हम उम्मीद करेंगे कि दोबारा से इस विषय पर हम Surya Sinha जी के साथ चर्चा करेंगे और लोगों के मन में जो सवाल उभर कर सामने आ रहा है उससे जुड़े सवालों का हल सूर्या जी फिर से देंगे हमारे दर्शकों को। सूर्या जी, आज हमारे साथ एक बार फिर से जुड़ने के लिए और हमारा मार्गदर्शन करने के लिए मैं अपने और अपने दर्शकों की तरफ से आपका बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहती हूँ आपको।
धन्यवाद और आप सभी को मेरा नमस्कार।
तो दोस्तों, ये थे network marketing expert Surya Sinha ji, जिन्होंने अपने जवाबों से आज हमारा मार्गदर्शन किया। मुझे उम्मीद है कि आपको आपके सभी सवालों के जवाब मिल चुके होंगे। तो आपको हमारा आज का ये कार्यक्रम कैसा लगा? आपको बिल्कुल भी निराश होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैंने जैसे पहले भी कहा कि दोबारा से इस विषय पर हम चर्चा करेंगे और सूर्या जी को दोबारा से जोड़ने की कोशिश करेंगे। और मैं उम्मीद करती हूँ कि आज हमारा जो कार्यक्रम है आपको बहुत पसंद आया होगा। इस बारे में अगर आपके मन में कोई सवाल उभर कर आए हैं तो कमेंट बॉक्स पर ज़रूर हमें बताएं। तो फिलहाल हमें दीजिए इजाज़त, नमस्कार।